ओम गणेश हरिओम। अंगारकी चौथ या अंगारक योग या अंगारक चतुर्थी अब फिर से आ रही है। तो अभी सबको प्रश्न ये होगा और बहुत लोगों ने मुझे व्हाट्सएप में मैसेज किया है कि गुरुजी हमें इस विषय में भी बताइए कि ये पुनः अंगारकी चतुर्थी आ रही है तो क्या उसी प्रकार से हमें सारा विधि विधान करना है जिस प्रकार से अभी जब संकष्टी या संकष्ट चतुर्थी गई और उस समय पे जैसे मैंने आपको पूरा वीडियो बताया था, दिखाया था कि कैसे चंद्र को अर्घ्य देना चाहिए, कैसे चंद्र उदय होने के बाद गणेश जी को अर्घ्य देना है और किस प्रकार से तिथि जो है चतुर्थी उसको भी अर्घ्य देना है और चंद्र दर्शन के बाद ही भोजन कर सकते हो, जो व्रत करेगा वो। तो क्या वही सेम प्रोसेस इसमें भी रहेगी या नहीं, आज मैं इस विषय वीडियो में आपको श्रवण करवाऊंगा और आपको बताऊंगा। मैं आचार्य आनंद पाठक, कर्मकांड बाय आनंद पाठक में आप सभी का स्वागत करता हूं। और अब हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो ये जानिए कि इस बार यह विनायक चतुर्थी या अंगारक योग या अंगारकी चतुर्थी आ रही है, वह 9 जुलाई मंगलवार को रहेगी, जो गुप्त नवरात्रि के बीच में ही है, तो महान और अच्छा दिन है। अब जैसे संकष्टी चतुर्थी का एक जो महात्म्य है कि चंद्र उदय होने के बाद, चंद्र के दर्शन करने के बाद, चंद्र को अर्घ्य देने के बाद, भगवान गणेश जी को अर्घ्य देने के बाद और तिथि को, चतुर्थी तिथि को अर्घ्य देने के बाद ही हम व्रत को खोल के भगवान को प्रसाद भोग आदि लगा के भगवान की आरती आदि करके फिर हम खा सकते हैं। तो वो जो नियम है इसमें बिल्कुल भी नहीं होता है। वह संकष्टी चतुर्थी या फिर अंगारकी चतुर्थी या अंगारकी संकष्ट चतुर्थी शब्द का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि वह कृष्ण पक्ष की है और उसी को अंगारकी चतुर्थी या संकष्टी चतुर्थी कहते हैं। लेकिन यह जो है वह शुक्ल पक्ष की चतुर्थी है। शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को वैनायक चतुर्थी या फिर विनायक चतुर्थी कहा जाता है। तो, तो यह जो चतुर्थी होगी वह विनायक चतुर्थी होगी। तो इसमें वह नियम नहीं होते हैं कि आप चंद्र के दर्शन करें, चंद्र को अर्घ्य दे, भगवान गणेश को अर्घ्य दे या फिर तिथि को अर्घ्य दे, फिर भगवान चंद्रदेव के दर्शन करने के बाद भोजन करें, ऐसा नियम इसमें नहीं होता है। हाँ, अगर आप चाहे तो भगवान गणेश की कृपा प्राप्ति हेतु, क्योंकि मंगलवार युक्त अंगारकी यह योग है या चतुर्थी है, तो मंगल की प्रसन्नता हेतु, कर्ज मुक्ति हेतु ऐसे कोई उपाय अगर आप करना चाहते हो तो अवश्य आप चाहे तो एक समय भोजन करें, एक समय फलों का आहार करें, यह एक आप व्रत कर सकते हो, लेकिन विशेष और कोई नीति नियम उसमें नहीं होते हैं। उसी प्रकार से इस अंगारक वैनायक चतुर्थी में आप मसूर की दाल भगवान शिव के ऊपर अगर अर्पण करते हो, जैसे एक मुट्ठी भी अर्पण करेंगे चलेगा, या ज़्यादा भी थोड़ी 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 करके 108 बार ओम ऋण मुक्तेश्वराय नमः बोल के आप भगवान शिव जी के ऊपर अर्पण करोगे तो भी चलेगा। और वह आप घर में भी कर सकते हो शिवलिंग के ऊपर। बाद में वह जो चढ़ाई हुई दाल है वह किसी पवित्र जगह पर उसको विसर्जित कर दीजिएगा। उसके अलावा जो गणेश अथर्व शीर्षम के पाठ है, संकटनाशन गणपति स्तोत्र के पाठ है, ऋण हरण ऋण मुक्ति गणपति स्तोत्र के पाठ है, ऋण मुक्ति गणपति मंत्र है और भगवान गणेश का मूल मंत्र ओम गंग गणपतये नमः। यह जो पंच साधना है, पांच साधना, या फिर मतलब मानिए कि यह जो भी मैंने बताया, जैसे सबसे पहला गणेश अथर्व शीर्ष, फिर है संकटनाशन गणपति स्तोत्र, फिर ऋण हरण कर्तृ जो गणपति स्तोत्र है और मंत्र भी है, और फिर गणेश जी का मूल मंत्र। इसमें से कोई भी एक भी अगर आप साधना करेंगे तो अवश्य ही आपकी मनोकामना पूर्ण होगी, भगवान गणेश जी की पूर्ण कृपा प्राप्त होगी। और अगर आपकी जन्म कुंडली में, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपकी जन्म कुंडली में सूर्य मंगल युक्त अंगारक दोष है, या फिर अगर आपकी जन्म कुंडली में 6, 8, 12वें स्थान पे मंगल है, या आपकी मंगल की महादशा चल रही है, तो अवश्य ही मंगल ऋण मोचन मंगल के यथाशक्ति स्तोत्र पाठ या फिर मंगल चंडी का स्तोत्र के यथाशक्ति आप पाठ कर सकते हो। किसी भी समय कर सकते हो, पूरा दिन विनायक चतुर्थी है, दूसरे दिन सूर्य उदय होने तक तो किसी भी समय कर सकते हो, कोई विशेष नियम का पालन नहीं करना है। इनमें से जो भी स्तोत्र पाठ आदि आप करना चाहते हो तो आपकी जो मनोकामना हो, कामनाएं है उसकी पूर्ति हेतु, अगर आपकी जन्म कुंडली में मंगल से संबंधित कोई दोष है तो उसकी मुक्ति हेतु भगवान के सामने सिर्फ प्रार्थना करके यथाशक्ति उसके मंत्र जाप आदि आप कर सकते हो। और साथ में अगर आप चाहे तो इसी दिन किसी भी समय, लेकिन खास करके प्रातः काल या फिर मध्याह्न काल से पूर्व प्रातः काल में मसूर की दाल, लाल रंग का कपड़ा, यह किसी भी ब्राह्मण देवता को, किसी गरीब को या किसी मंदिर में आप दान कर सकते हैं, वो अपनी परिस्थिति के अनुसार। और इसके अलावा विशेष उपाय संभव हो तो लाल रंग के कुत्ते को रोटी या जो भी भोजन आप खाते हो वो खिला दीजिए। ऐसा जरूरी नहीं है कि यही हो, लेकिन अगर लाल रंग का कुत्ता मिलता है तो, ना मिले तो किसी भी श्वान को अर्थात कुत्ते को आप भोजन खिला सकते हो। उसी प्रकार से लाल रंग की गौ माता अगर प्राप्त हो जाए तो आप उन्हें भी भोजन करवाए। अगर वो ना मिले पर्टिकुलर कलर की तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी गौ माता के स्वरूप को आप भोजन करवा दीजिए। मंगल से संबंधित समस्याओं का अंत होगा, कहीं ना कहीं उसमें आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, राहत मिलेगी, रिलीफ मिलेगा और आपकी जो कामना होगी वह अवश्य पूर्ण होगी। लेकिन मूल रूप से यह है कि इसमें विशेष कोई प्रावधान नहीं है। जैसे संकष्टी चतुर्थी में हम व्रत करके सब चंद्र दर्शन आदि करके करते हैं, वैसे इसमें करने की आवश्यकता नहीं होती। केवल आप भगवान गणेश जी का स्मरण भी करेंगे या फिर जैसे आपकी कामना है उस प्रकार से आप भक्ति भी करेंगे तो भी भगवान की पूर्ण कृपा प्राप्त आपको हो सकती है। और वह 9 जुलाई विनायक अंगारकी चतुर्थी के दिन आप यह कर सकते हो। ये था आज का विषय और वीडियो। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए कर्मकांड बाय आनंद पाठक मेरे साथ। ओम गणेश हर हर महादेव, जय सिया राम, जय हनुमान।